नमस्कार साथियों, Emitra यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो हम आपको बताने वाले हैं रीट मुख्य भर्ती परीक्षा का परिणाम मई में जारी होगा। ज़्यादा आपत्तियां आने के कारण बोर्ड सदमे में है। तो सारी जानकारी को हम डिटेल्स के साथ साथियों हम आपको बताएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर रीट भर्ती की बिल्कुल ज्वाइनिंग तक की संपूर्ण जानकारी आपको हमेशा पल पल में मिलती रहेगी। और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों में शेयर जरूर करें, जिससे सभी लोगों को इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। तो साथियों, ऐसा माना जा रहा है जैसे आपकी पीटीआई भर्ती का भी रिजल्ट आपका साथियों इसी के साथ में आएगा। रीट मुख्य परीक्षा का परिणाम भी साथियों आपके पीटीआई भर्ती के साथ में आएगा। ये साथियों दैनिक भास्कर का दावा है और बोर्ड द्वारा जो बात हुई है दैनिक भास्कर की, उसमें साथियों उन्होंने बताया है कि रीट भर्ती का परिणाम भी पीटीआई भर्ती के साथ में ही जारी होगा। तो सारी जानकारी को हम आपको डिटेल के साथ बताते हैं। रीट मुख्य भर्ती परीक्षा परिणाम मई में होगा जारी, ज़्यादा आपत्तियां आने के कारण बोर्ड पहुंचा सदमे में। तो साथियों, सर्वाधिक मात्रा में आपत्ति आई है, लगभग अठहत्तर हज़ार के करीब आपके आपत्ति आई है, जिसके कारण आपत्तियों का समाधान नहीं हो पा रहा है बोर्ड पर। इसी कारण साथियों आपका रिजल्ट भी लेट होता जा रहा है। अभी से साथियों माना जाए तो आपके फर्स्ट ग्रेड भर्ती का भी पूरी विषयों का अभी से रिजल्ट जारी नहीं किया है, ना ही सेकंड ग्रेड का अभी से रिजल्ट जारी किया है। इसलिए साथियों काफ़ी मात्रा में काफ़ी अभ्यर्थी चिंतित हैं। अब आपको बताते हैं आज दैनिक भास्कर में क्या बताया है रीट भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर बताया साथियों, तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती फरवरी मार्च में हुई परीक्षा के परिणाम का अभ्यर्थियों को इंतजार। लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड शिक्षक भर्ती का परिणाम अप्रैल में संभव नहीं हो पाएगा। आपत्तियों का नहीं हुआ निस्तारण। अभी आपकी आपत्तियां जो लगाई थी आपने, उनका अभी तक कोई भी किसी भी प्रकार का साथियों निस्तारण नहीं हुआ है बोर्ड के द्वारा। शिक्षा विभाग में अड़तालीस हजार पदों के लिए हुई तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा परिणाम 2022 का परिणाम अप्रैल के अंत में आना संभव नजर नहीं आ रहा है। चयन बोर्ड की ओर से अभी तक आपत्तियों का निस्तारण नहीं किया गया है। दरअसल में आपत्तियां अधिक होने के कारण इनकी जांच में समय लग रहा है। बोर्ड ने 25 फरवरी से 1 मार्च तक भर्ती परीक्षा कराई थी, जिसकी प्रारंभिक आंसर की जारी होने के बाद बोर्ड को लेवल वन और लेवल सेकंड में कुल सतहत्तर हजार आपत्तियां मिली। इतनी बड़ी संख्या में आपत्तियां दर्ज होने के कारण परिणाम अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक जारी होना संभव नहीं हो पा रहा है।
उधर अभ्यर्थी जल्द से जल्द परिणाम जारी करने की मांग कर रहे हैं ताकि आचार संहिता लगने से पहले उन्हें नियुक्ति मिल सके, क्योंकि वे साथी अभ्यर्थी कर रहे हैं कि जल्द से जल्द इस भर्ती का परिणाम जारी हो, क्योंकि आज आचार संहिता लग जाएगी तो उसके बाद में उनको नियुक्ति नहीं मिलेगी, इसलिए आचार संहिता से पहले वे नियुक्ति चाहते हैं। परिणाम जारी होने के बाद भी दस्तावेज सत्यापन और अंतिम परिणाम में भी साथियों काफ़ी टाइम लगता है। अभ्यर्थियों को स्कूल पोस्टिंग मिलेगी, ऐसे में इस प्रक्रिया में समय लगने की संभावना है, इसलिए जल्द से जल्द नियुक्ति देने की मांग कर रहे हैं अभ्यर्थी। इधर पीटीआई भर्ती का परिणाम भी अभी तक जारी नहीं हुआ है। भर्ती परीक्षा के बाद समय भर्ती परीक्षा के बाद समय पर परिणाम जारी नहीं होने से अभ्यर्थी चिंतित हैं। पिछले साल 25 सितंबर 2022 को शारीरिक शिक्षा अध्यापक भर्ती का परीक्षा परिणाम अंतिम अभी तक जारी नहीं हुआ है। बोर्ड की ओर से अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन का काम किया जा चुका है, लेकिन अभ्यर्थियों को अंतिम परिणाम जारी नहीं किया गया। अंतिम परिणाम दस्तावेज सत्यापन के बाद बोर्ड की ओर से प्रारंभिक परिणाम जारी जारी करने के बाद दोगुना अभ्यर्थियों की संख्या के हिसाब से करीब छियानवे हजार अभ्यर्थियों के दस्तावेज का सत्यापन और पात्रता की जांच की जाएगी। यह काम पूरा होने के बाद अंतिम परिणाम जारी किया जाएगा। इसके बाद शिक्षा विभाग अभ्यर्थियों को जिला आवंटन कर काउंसलिंग के जरिए नियुक्ति करेगा। तृतीय श्रेणी शिक्षकों को जल्द से जल्द नियुक्ति के संबंध में सीएम को ज्ञापन दिया गया है। अतिरिक्त कर्मचारी लगाकर भर्ती परीक्षा का काम जल्द से जल्द पूरा कराने की मांग की गई। उपेंद्र यादव बेरोजगार महासंघ, ये साथियों राजस्थान बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष उपेंद्र यादव जी द्वारा सीएम अशोक गहलोत को, राजस्थान के मुख्यमंत्री सीएम अशोक गहलोत को ज्ञापन देकर बताया गया कि तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती का जल्द से जल्द परिणाम जारी किया जाए, चाहे उसके लिए अतिरिक्त कर्मचारी लगाने की ही क्यों क्यों नहीं आवश्यकता पड़े। तो लगभग साथियों आपके दोगुने अभ्यर्थी इस भर्ती में आपके पास किए जाएंगे दस्तावेज सत्यापन के लिए। लगभग छियानवे हजार अभ्यर्थी इस भर्ती में साथियों पास किए जाएंगे दस्तावेज सत्यापन के लिए। उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगी और उसके बाद साथियों आपको जिला आवंटन जारी कर दिया जाएगा, कहाँ पर आपको पोस्टिंग मिलेगी। इस प्रकार से साथियों आपके रीट भर्ती की संपूर्ण प्रक्रिया होगी। तो ये तो रीट भर्ती से संबंधित आज की खबर है साथियों। अब आपको बताते हैं, इन लोगों ने बताया कि पीटीआई भर्ती का भी परिणाम साथियों इसी के साथ में ही आएगा या पीटीआई भर्ती के साथ में ही रीट भर्ती का परिणाम आएगा। मई में जारी हो सकता है परिणाम। पीटीआई भर्ती फाइनल रिजल्ट के लिए करना होगा इंतजार। रीट का भी परिणाम इसी के साथ आएगा। तो पीटीआई भर्ती के साथ ही आपका साथियों रीट का परिणाम दोनों एक ही साथ आपको देखने को मिलेंगे। तो ये पीटीआई भर्ती से संबंधित आज की न्यूज़ है।
हाईकोर्ट हाईकोर्ट के निर्देशों की पालना में विषय विशेषज्ञ कमेटी बनाई गई है। इसके बाद ही परिणाम जारी करने को लेकर आगे निर्णय होगा। परिणाम मई में जारी होने की संभावना। हरिप्रसाद शर्मा, अध्यक्ष, राजस्थान कर्मचारी बोर्ड। चिकित्सा विभाग की पांच भर्तियों की प्रक्रिया अब तक शुरू नहीं हुई है। चिकित्सा विभाग की पांच भर्तियों की प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं हुई है। फायरमैन हाउसकीपर भर्ती में पचपन को फिर मौका दिया गया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने दस्तावेज सत्यापन पात्रता जांच में अनुपस्थित रहे दो भर्तियों के दो भर्तियों के अभ्यर्थियों को एक बार और मौका दिया। फायरमैन भर्ती के चौवालीस और हाउसकीपर के ग्यारह अभ्यर्थी हैं। इनको अट्ठाईस अप्रैल को डॉक्यूमेंट सत्यापन जरूर करा देना है, क्योंकि साथियों सरकारी नौकरी यूं ही नहीं मिल जाती, बहुत काफ़ी प्रयास करने पड़ते हैं। इसलिए ये पचपन अभ्यर्थी हैं, इनका अट्ठाईस अप्रैल को साथियों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। जल्दी से जल्दी अपना अट्ठाईस तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएं। यहाँ पर सारी जानकारी साथियों नीचे दी हुई है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर होगा आपका साथियों। हाउस कीपर भर्ती के लिए हाउस कीपर भर्ती के अभ्यर्थियों को एम आई रोड स्थित सर्किट सर्किट हाउस और फायरमैन भर्ती के लिए साथियों दुर्गापुरा में स्थित बोर्ड कार्यालय में बुलाया गया है। यहाँ पर जाकर भी अपना साथी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। सरकार ने अभी तक नहीं किया है एक लाख भर्तियों का वर्गीकरण। तो ये है साथियों आज की शिक्षा विभाग की खबर। फिर मिलेंगे साथियों इसी प्रकार की लेटेस्ट जानकारी के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अधिक से अधिक लोगों में वीडियो को शेयर जरूर करना, क्योंकि साथियों सभी लोगों को इसके बारे में पता चल सके कि शिक्षक भर्ती का परिणाम किस कारण से नहीं आ रहा है और क्या कारण रहा है जिसके कारण रीट भर्ती का परिणाम अटक रहा है। सारी जानकारी को सभी अभ्यर्थी जान सके और इसके लिए अधिक से अधिक मात्रा में मांग उठा सके, जिससे आपका शिक्षक भर्ती का परिणाम साथियों जारी हो सके, वरना आपका शिक्षक भर्ती का परिणाम साथियों आपके मई के एंड तक जा सकता है। तो जल्दी से जल्दी जाकर आप उपेंद्र यादव से मिलें, जिससे आपका शिक्षक भर्ती का परिणाम साथियों जल्द से जल्द जारी किया जा सके और फर्स्ट ग्रेड का भी साथियों सभी विषयों का परिणाम जारी हो सके और सेकंड ग्रेड भर्ती का भी परिणाम अभी से जारी नहीं हुआ है तो उसका भी परिणाम साथियों आपका जारी हो सके। और साथियों आपको हम बता देते हैं जो प्रेजेंट में जो शारीरिक शिक्षक की भर्ती है उसके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं पीटीआई भर्ती के। जल्द से जल्द जाकर आप अपना एडमिट कार्ड जरूर देख लें। एसएसओ आईडी पर आपके एडमिट कार्ड अपलोड कर दिए गए हैं। फिर भी आपको किसी प्रकार का डाउट आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे इसी प्रकार की लेटेस्ट जानकारी के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।